Biofuel Expo 2023 एक आविश कारिक सोच, विज्ञान, जो हमारे भविश्य को सुनेरा, साफ और सुरक्षित रखने को अग्रिसर है। Biofuel Eco-Friendly निर्माण में सरल और आर्थिक तौर पर सस्ता विकल्प है। इसका निर्माण Cooking Waste, Agricultural Waste, Cooking Oil, Animal Fats और Natural Waste से होता है। Fossil Fuel के बढ़ते हुए उप्योग और भंडारों की हो रही कमी की बज़े से इंदन उत्पत्ती और उप्योग एक बहुत बढ़ा सवाल है। इस सवाल का एक मात्र विकल्प है Green Fuels जैसे सौर उर्चा, हवा, पानी और Bio Fuel पिछले कुछ सालों से जिस तरह से EV वहनों पर जोर दिया जा रहा है। और इसे लोगों ने positively सुईकार भी किया है। Bio Fuel भी इसी तरह एक लंबी जलांग लगाने के लिए तैयार है। और देश को एक clean और green विकल्प देने के लिए सज्ज है। एक संगठन के तोर पर हम सब को साथ में मिलकर Bio Fuel को एक मंच से आगास करने का वक्त आ गया है। इसी दिशा में आगे बढ़ते हुए दिल्ली में आयोजित होने वाले Bio Fuel Expo 2023 में आप सब का स्वागत है। Bio Fuel Expo, Green Society of India और Indian Exhibition Services द्वारा आयोजित किया जा रहा है। 5 जून से 7 जून 2023 तक चलने वाले इस एक्सपो में Bio Fuel से जुड़े Manufacturers, Trade and Suppliers, Transporters, Farmers Producers Association, Research and Development Organizations, Bio Plant Equipment Manufacturers जैसे कई संस्थाएं एक मंच पर सम्मिलित होंगी। इस एक्सपो में 200 से ज्यादा Exhibitors और 10,000 से ज्यादा Business Visitors इंडस्री को सशक्त करेंगी। इस एक्सपो से देश विदेश से Bio Fuel Industry से जुड़े लोग, आम जंता, मीडिय, Suppliers, Investors, Industry Professionals से one-to-one interaction कर सकेंगे। आपको आधुनिक Technology, Import-Export Opportunity, Networking, Product और Services जैसे और कई विशव के ऊपर एक्सपो में Knowledge Sharing की Opportunity बिलेगी। आपको बताते हुए खुशी और गर्व है, Biofuel Association of India, Confederation of Biomass Energy Industry of India और Punjab Renewable Energy Systems Private Limited इस इवेंट में असोसियेट पार्टनर बनकर Biofuel Industry को एक नए आयाम पर ले जाने के लिए ततपर है। तो आईए Biofuel Expo के इस मंच को शक्ती प्रदान करें और ज्यादा से ज्यादा संख्या में एक्जिबिटर्स या एक विजिटर के रूप में इसका भागिदार बनें।